एक व्यूअर ने कमेंट बॉक्स में पूछा है कि Protocol क्या है, तो आइए फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में Treaty, Protocol और एग्रीमेंट के बारे में सीखें, क्योंकि ये वर्ड्स एक दूसरे से रिलेटेड हैं। खासकर अगर हम बात Treaty या Protocol की करें तो ये दोनों ऐसा वर्ड्स है जो आजकल न्यूज़पेपर या न्यूज में रोज इस्तेमाल हो रहा है। तो आइए सबसे पहले Treaty के बारे में जानते हैं। Treaty का मतलब होता है सुलह या समझौता या मुआहिदा या संधि, यानी Treaty के ये सभी मीनिंग होते हैं। कुछ लोग मुआहिदा कहते हैं तो कुछ लोग समझौता, कुछ लोग सुलह तो कुछ लोग संधि। लेकिन इस वर्ड का इस्तेमाल दो कंट्री के बीच हुई कोई समझौता या सुलह के लिए करते हैं, यानी जब दो देशों के बीच में कोई समझौता या सुलह या मुआहिदा होता है तो उसे हम कहते हैं Treaty. यहाँ मैंने एक एग्जाम्पल लिखा हुआ है, the two president signed a ten year treaty of solidarity, यानी दोनों राष्ट्रपति ने 10 साल की एकता पर साइन किए, यानी दोनों राष्ट्रपति इस बात की समझौता किए कि वह 10 साल आपस में एकता बना कर रहेंगे, यानी मेल मिलाप बना कर रहेंगे। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आपको पहला वर्ड समझ में आया कि Treaty का मतलब होता है दो देश के बीच कोई मुआहिदा या कोई समझौता या कोई सुलह। अगर हम बात Protocol की करें तो word Protocol Greek word प्रोटोकोलान से बना हुआ है। वर्ड Protocol का मतलब होता है रिटन डॉक्यूमेंट, यानी लिखित शर्त। आइए अब Protocol के बारे में थोड़ा डिटेल से जानें। जब किसी दो देश के बीच Treaty होता है, यानी मुआहिदा या सुलह होता है, तो उस सुलह में कुछ शर्तें रखी जाती हैं, यानी कुछ कंडीशन रखे जाते हैं कि ये काम करना है और ये काम नहीं करना है। तो उन्हीं कंडीशन को हम कहते हैं Protocol, यानी समझौते के अंदर किए गए शर्तों को हम कहते हैं Protocol. लगता है आप समझे नहीं। जैसे मान लीजिए किसी भी देश का ये Protocol होता है, जब किसी दूसरे देश के प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट उस देश को जाएंगे तो उस देश के प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर उन्हें रिसीव करने नहीं जाएंगे, यानी मेहमान प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट को उस देश के प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट रिसीव करने या छोड़ने नहीं जाएंगे, बल्कि उन्हें रिसीव करने के लिए या उन्हें छोड़ने के लिए एक टीम होती है और उस टीम का नाम होता है Protocol ऑफिसर्स, और कुछ देशों में उन्हें मिनिस्टर इन वेटिंग भी कहते हैं। तो जब किसी देश में किसी दूसरे देश का प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट जाता है तो उसे रिसीव करने के लिए Protocol ऑफिसर्स या मिनिस्टर इन वेटिंग जाते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि कुछ देश के प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट Protocol को तोड़ देते हैं, यानी इस नियम को तोड़ देते हैं और रिसीव करने या छोड़ने खुद चले जाते हैं। जैसा कि 2018 में जब इंडियन प्राइम मिनिस्टर रसिया गए थे तो रसिया के प्रेसिडेंट इंडिया के प्राइम मिनिस्टर को रिसीव करने और छोड़ने दोनों गए थे। हालांकि ये Protocol के नियमों के खिलाफ था, तो वहां रसिया के प्रेसिडेंट पुतिन Protocol को तोड़ दिए थे। तो उम्मीद करता हूं कि अब आपको बात समझ में आ रहा है कि Protocol का मतलब होता है किसी समझौता या सुलह में की गई कंडीशंस यानी शर्तें, जिसे हम रिटन डॉक्यूमेंट या लिखित शर्त भी कहते हैं। अगर हम बात एग्रीमेंट की करें, किसी दो पार्टी के बीच में किसी चीज को लेकर समझौता हो, यानी अक्सर किसी दो पार्टी के बीच में किसी चीज को लेकर समझौता हो, अगर कोई एक पार्टी कोई दिक्कत करती है तो दूसरे पार्टी के पास ये राइट होता है कि वह कोर्ट में जाकर अपने हक के लिए कानूनी कार्रवाई करे। आमतौर पर हम अपनी डेली लाइफ में किसी दुकान का या किसी मकान का या फिर किसी और चीज पर एग्रीमेंट करते हैं, यानी एक समझौता करते हैं कि इस चीज के लिए आप इतना एडवांस देंगे, इतना भाड़ा देंगे और इतने टाइम तक आप रह सकते हैं।